हेलो फ्रेंट्स मैजिक हैंडवर्क में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम फूल वाला गोलाकार का डिजाइन बनाएंगे और आप इस डिजाइन की मदद से थालपोस बना सकते हैं टेवल के उपर सजाने के लिए आप इसे बना सकते हैं देखने में काफी सुन्दर भ दो रंग के उन से बनाया है उन का जो कलर है आप अपने पसंद के हिसाब से ले सकते हैं फ्रेंट्स मैं आपको यह डिजाइन जो है धीरे-धीरे करके बताऊंगी ताकि आप इसे असानी से तयार कर सके और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा च लिया है फोर प्लाय उन में इस तरीके से चार धागा रहता है यह मोटा वाला फोर प्लाय उन है तो कुरूश्या हूप का साइज जो है 4 mm होगा और अगर आपके पास पतला वाला फोर प्लाय उन है उसमें धागा पतला पतला रहेगा तो उसके लिए आप कुरूश्या हू तो उसे भी हम हलके हाथों से ही तयार करेंगे तब ही हमारा थालपोज जो है गोल अकार में अच्छे से सेट होगा तो चलिए अब इसे हम बनाना शुरू करते हैं तो इसके लिए हम इस तरीके से पहले साथ चैन तयार कर लेंगे यह हमारा साथ चैन तयार हो गया सबसे पहले वाले चैन में हम कुरूस को डालेंगे और इसे हम इस तरीके से लॉक कर देंगे लॉक करने के बाद हम इसमें एक चैन लगा देंगे तो ये हमारा एक चैन हो गया अब हमें रिंग के अंदर टोटल 15 सिंगल कुश्या तयार करना है तो कुरूस को हम रिंग में डालेंगे पोटल पंदरा सिंगल कुष्या तैयार करना है तो मैं आपको पूरा बना करके दिखाती हूँ हमारा पंदरा सिंगल कुष्या तैयार हो गया सबसे पहले हमने जो चैन बनाया था उसके ठीक उपर हम गुरुस को डालेंगे और उन को बाहर करते हुए इस तरीके से हम लॉक कर देंगे तो ये हमारा इस तरीके से डिजाइन तयार हो गया अब हम ये जो हमारा चैन है इसके उपर हम डिजाइन बनाएंगे तो इसके लिए अभी हमें यहाँ पर आठ चैन बनाना है हमारा आठ चैन तयार हो गया नीचे जो हमारा पहला वाला जो चैन है इसमें हम कुरुस को डालेंगे उन को बाहर करते हुए इसे हम इस तरीके से लॉक कर देंगे और इसके बाद हम फिर से आठ चैन तयार कर लेंगे तो यह हमारा आठ चैन हो गया फिर से हम नीचे वाले चैन में इसे लॉक कर देंगे तो बस इसी तरीके से हमें आठ चैन लेते हुए नीचे वाले सभी चैन में लॉक करते जाना है और लाश्ट में हमारा टोटल 14 तयार होगा हमने 13 बना लिया एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा और यह 13 14 वाला जो हम बनाएंगे तो इसके लिए अभी हमें 4 चैन पहले तयार करना है तो यह हमारा एक, दो, तीन, और यह 4 और इसके बाद हम कुरूस में 2 बार इस तरीके से फंदे को लपेटेंगे और सबसे लाश्ट वाले चैन में डालते हुए निकालेंगे तो अभी हमारे पास कुरूस में 4 है तो फंदा लेके इसे हम 3 कर देंगे फिर से फंदा लेके हम इसे 2 कर देंगे फिर से फंदा लेके 2 का हम 1 कर देंगे तो यह हमारा टोटल 14 बार तयार हो गया इसके बाद हम 3 चैन बनाएंगे यह हमारा 1, 2, 3 फिर इसके बाद वाले पंख्री में इसे हम इस तरीके से लॉक करके फिर से तीन चैन बनाएंगे इसके बाद वाले पंकुरी में इसे हम फिर से लॉक करके फिर से तीन चैन बनाएंगे तो ऐसे ही हमें लाश्ट तक तयार करना है तो मैं आपको पूरा बना करके दिखाते हूँ तो ये हमारा लाश्ट पंकुरी तक तयार हो गया फ्रेंड्स यहां मैं दूसरे रंग का उन इसमें जोड रही हूँ अगर आपको एकी रंग के उन से बनाना है तो अभी आप उन को कट मत कीजेगा तो अभी मैं यहां पर दूसरे कलर के उन को जोड़ूँगे कट करने के बाद हम कुरूस की मदद से उन को इस तरीके से पीछे कर लेंगे और अभी मैं उन को पीछे से कट नहीं कर रही हूँ पूरा तयार हो जाने के बाद हम लाश्ट में पीछे तरब से जितना भी हमारा एक्स्ट्रा उन रहेगा सभी को हम अच्छे से बांद करके कट कर लेंगे तो अब हम दुसरे कलर के उन्म को यहाँ पर हमने जो तीन चैन बनाया था इसके ठीक बीच में सिंगल कुष्या करते हुए इसे हमें जोड़ना है और इसमें हमें टोटल चार सिंगल कुष्या तयार करना है तो ये हमारा चार सिंगल कुष्या तयार हो गया तो इसी तरीके से हमने जितना भी तीन-तीन चैन बनाया था सभी के बीच में चार सिंगल कुष्या तयार करना है यहां तब तो फिर से हम यहां पर इस चैन के बीच में चार सिंगल कुष्या तयार कर लेंगे तो ऐसे ही हमारा ये लैन जो है पूरा तयार हो जाएगा डिजाइन हमारा इस तरीके से तयार होगा अब हम इसके उपर डिजाइन बनाएंगे तो सबसे पहला वाला जो चैन है यहां से हम डिजाइन बनाना सुरू करेंगे तो यहां पर हमें सिंगल कुर्शया तयार करना है तो कुरूस को हम चैन में डालेंगे उनको बाहर करते हुए इसे हम दो का एक कर देंगे तो बस इसी तरीके से हमें सभी चैन में सिंगल कुष्या लाश तक तक तयार करना है थोड़ा सा बढ़ने के बाद हम इसे इस तरीके से हलके हाथों से फैला देंगे ताकि डिजाइन हमारा अच्छे से सेट हो जाए और हमें चैन के बीच में सिंगल कुश्या बनाने में असानी हो हमारा लास्ट चैन तक सिंगल कुश्या तयार हो गया यहां पर उनको मैं कट कर रही हूँ अगर आप एकी रंके उन से बना रहे हैं इसके बाद हम पहले क्रीम कलर का उन से डिजाइन बनाया था तो मैं फिर से यहां पर क्रीम कलर के उनको जोड रही हूँ तो चैन के बीच में हमें उनको इस तरीके से जोडना है उन हमारा अच्छे से जोड़ गया अब हम यहां पर तीन चैन बनाएंगे तो यह हमारा एक, दो और यह तीन नीचे से एक चैन को छोड़ कर यह दूसरे वाले चैन में इसे हम लॉक करके फिर से यहां पर हम तीन चैन लगा देंगे इसके बाद फिर हम नीचे से एक चैन छोड़ कर दूसरे वाले चैन में इसे हम लॉक करके फिर से तीन चैन लगा देंगे तो बस इसी तरीके से हमें तीन चैन लेते हुए नीचे एक चैन छोड़ते हुए यह लैंज पूरा तयार करना है डिजैन हमारा इस तरीके से तयार हो गया अब हम यहाँ पर पांच चैन लगाएंगे तो यह हमारा एक, दो, तीन, चार और यह पांच और हमने जो तीन चैन बनाया था इसके ठीक बीचो बीच इसे हम लॉक कर देंगे और हम अभी पहला लाइन बनाना सुरू करेंगे तो यहां से हमें अगर हम दो कलर के उन से बना रहे हैं तो हमें असानी होगा कि यहां पर हमारा लाइन जो है बनना सुरू हुआ है अगर आप एक कलर के उन से बना रहे हैं यहाँ पर आप Marker या फिर उनका ठुकुड़ा लगा दीजेए ताकि याद रहेगा फिर से हम यहाँ पर 5 चैन लगाएंगे और चैन के बीच में इसे लोक करेंगे फिर से 5 चैन लगाएंगे और इसके बाद वाले चैन के बीच में लोक करेंगे तो इसी बनाते समय हमें चैन जो है हलके हाथों से बनाना है थोड़ा भी कसना नहीं है नहीं तो डिजाइन हमारा अच्छे से सेट नहीं होगा तो अभी मैं आपको पूरा छे लैन जो है बना करके दिखाती हूँ तो यह हमारा पांच चैन करते हुए छे लैन जो है मैंने तयार कर लिया और डिजाइन को हम इस तरीके से नीचे एक बार रग कर देख लेंगे कि हमारा अच्छे से डिजाइन सेट हुआ है की नहीं फ्रेंट्स यहां मैंने शुरू में तीन चैन लिया और उसके बाद पांच चैन करते हुए छे लैन बनाए और इसके बाद हम छे चैन लेते हुए दो लैन तयार करेंगे फ्रेंट्स चैन बनाते समय अगर यह जो चैन है हमारा थोड़ा गोल जैसा है तो इसका मतलब हमारा डिजाइन जो है अच्छे से सेट हो रहा है और अगर आपको थोड़ा भी लगे की सीधा जैसा हो रहा है तब आप चैन बढ़ाना शुरू कर दीजे तो यहां मैंने पां मैंने और दो लाइन तयार कर लिया तो अगर आप इसी तरीके से डिजाइन बनाएंगे तो पुरा यह अच्छे से गोल होगा थोड़ा भी सीकुरेगा नहीं तो अभी मैं छे चैन करते वे दो लाइन तयार करके आपको दिखाती हूँ तो यहां मैंने टोटल आठ लाइन तयार किया है पांच चैन करते वे छे लाइन और छे चैन करते वे दो लाइन तयार किया है और अब मैं यहां पर उनको कट करके निकाल दे रही हूँ क्योंकि मुझे यहां पर दुसरे कलर के उनको जोड़ना है अगर आपको एकी कलर का उन से बनाना है तो उनको कट मत किजिए तो अभी हम इस तरीके से उनको सिंगल कुष्या करते वे चैन के बीच में जोड लेंगे जिस तरीके से हमने नीचे तयार किया था ठीक वैसे ही हमें तयार करना है बस अभी हमें पांच सिंगल कुष्या चैन के बीच में बनाना है प्रति हूँ तो ये हमारा इस तरीके से डिजैन तयार हो गया अब हम इसे हलके हाथों से चारो तरफ से धीरे धीरे फैला देंगे ताकि डिजैन हमारा अच्छे से सेट हो जाए और इसके बाद अब मैं उनको कट कर रहे हूँ और अभी मुझे दूसरे कलर के उनको जोड़ना है कुरुस को हम चैन के बीचू बीच ले जाएंगे और यहाँ पर हम इस तरीके से जोड़ देंगे और इसके बाद हमें यहाँ पर पांच चैन तयार करना है तो हमारा पांच चैन तयार हो गया जैसे हमने नीचे जो है तीन चैन सबसे पहले बनाया था नीचे का एक चैन छोड़ते हुए तो इसी तरीके से अभी हमें यहाँ पर नीचे से दो चैन छोड़ते हुए तीसरे वाले चैन में इसे हमें लॉक करना है और फिर से हम पाथ चैन लगा देंगे तो ये हमारा पाथ चैन हो गया फिर से नीचे से हम दो चैन छोड़ करके तीसरे वाले चैन में इसे लॉक कर देंगे तो बस इसी तरीके से हमें पाथ चैन करते हुए टोटल साथ लैन तयार करना है हमारा एक लैन जो है तयार हो गया और इसके बाद हम फिर से यहाँ पर पाथ चैन तयार करेंगे तो ये हमारा एक दो तीन चार और ये पाथ और हमने जो नीचे पहले लैन में पाथ चैन बनाया था उसके ठीक बीच में इसे हम लॉक करके फिर से पाथ चैन बनाएंगे तो ऐसे ही हम साथ लैन तयार कर लेंगे तो मैं आपको साथ लैन तयार करके दिखाती हूँ फ्रेंड्स यहां मैंने पाथ चैन करते हुए साथ लैन तक तयार किया है साथ लैन तक चैन जो है मेरा सही से गोल अकार में बन रहा था और उसके बाद चैन जो है सीधा होना शुरू हो गया था तो इसलिए मैंने उसके बाद एक चैन बढ़ा दिया है तो अभी हम पहले पाथ चैन करते हुए साथ लैन बना लेते हैं उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ हमारा साथ लैन जो है तयार हो गया इसके बाद हम छे चैन लेते वे तीन लैन तयार कर लेंगे तो टोटल हमारा दस लैन जो है तयार हो जाएगा डिजाइन हमारा इस तरीके से तयार होगा और इसका जो लंबाई है लगभग 15 इंच है और इसके बाद मैं इसे आगे नहीं बढ़ा रही हूँ अब हम किनारे का जालर और बीच में डिजाइन जो है तयार करेंगे फ्रेंड्स अगर आपको इसे बढ़ा बनाना है तो आप इसे बना सकते हैं बस चैन बनाते समय आपको ध्यान रखना है थोड़ा भी चैन सीधा होने लगे तो आप चैन का संख्या जो है बढ़ा दीजे तब डिजाइन जो है अच्छा से सेट भी होगा और आगे बनते चा करेंगे सबसे लाश्ट में हम तीन चैन इस तरीके से तयार करके चैन के बीच में इसे हम लॉक कर देंगे और फिर पीछे की तरफ भी एक बार लॉक करके थोड़ी सी दूरी पर हम कैची की मदद से उनको कट कर लेंगे और फिर हम कुरुस की मदद से पीछे की तरफ उनको अच्छे से फसा देंगे डिजाइन हमारा इस तरीके से तयार होगा अब हम किनारे का जालर बनाएंगे और इससे पहले हम पीछे की तरफ हमारा जितना भी उन है सभी को हम अच्छे से बांध लेंगे और जो एक्ष्ट्रा उन रहेगा इसे हम कट करके निकाल देंगे झाल जालर बनाने के लिए हम उन को इस तरीके से पहले जोड लेंगे और अभी हमें यहाँ पर 6 चैन तयार करना है तो यह हमारा 1, 2, 3, 4, 5, और यह 6 नीचे से हम एक चैन को छोड़कर दूसरे वाले चैन में हम कुरूस को डालेंगे और उनको इस तरीके से बाहर करते हुए इसे हम लॉक कर देंगे अभी हम तीन चैन तयार करेंगे तो ये हमारा तीन चैन तयार हो गया रिंग को हम इस तरीके से पलट देंगे और इसके अंदर हमें एक डबल कुशिया तयार करना है और इसके बाद हम इसमें एक चैन लगा देंगे फिर से हम रिंग के अंदर एक डबल कुशिया त्यार करेंगे इसके बाद एक चैन फिर से हम एक डबल कुशिया त्यार करेंगे तो टोटल हमें चार डबल कुशिया एक चैन लेते हुए त्यार करना है हमारा 4 डबल कुश्या तयार हो गया, इसके बाद हम 3 चैन लगा देंगे, जैसे कि हमने शुरू में लगाया था, फिर इसे हम इस तरीके से लॉक कर देंगे, और इसके बाद हम नीचे की तरफ हम इसे एक बर और अच्छे से लॉक कर देंगे, तो यह हमारा फूल के लिए नी पत्ता बनाएंगे तो बस इसी तरीके से हमें एक फूल एक पत्ता एक फूल एक पत्ता इस तरीके से तयार करना है अगर आपको एक फूल दो पत्ता या फिर दो फूल एक पत्ता बनाना है तो उस तरीके से भी आप तयार कर सकते हैं तो फिर से हम यहाँ पर छे चैन लगाए और फिर हम रिंग को पलट कर इसके अंदर हमें पांच डबल कुष्या तयार करना है अभी हम पत्ता बना रहे हैं डबल कुष्या बनाते समय हम फंदे को धिरे धिरे बढ़ाते जाएंगे इस तरीके से तभी हमारा पत्ता का जो सेफ है वो अच्छे से तयार होगा तो ये हमारा पांच डबल कुष्या तयार हो गया इसके बाद हम यहाँ पर तीन चैन लगा देंगे फिर हम सबसे पहला वाला जो चैन हमने लगाया इसमें हम कुरूस को डालेंगे उन को बाहर करते हुए इसे हम इस तरीके से लॉक कर देंगे और इसके बाद हम फिर से पांच डबल कुष्या तयार कर लेंगे जैसे कि हमने इस तरफ किया था तो अभी हम फंदा को थोड़ा थोड़ा छोटा करते जाएंगे तभी हमारा पत्ता का जो सेप है अच्छा बनेगा हमारा पांच डबल कुष्या तयार हो गया इसके बाद इसमें हम 3 चैन लगा देंगे जैसे कि हमने शुरू में बनाया था और इसके बाद बीच में इसे हम लॉक कर देंगे और फिर से हम नीचे यहाँ पर इसे अच्छे से लॉक कर देंगे तो यह हमारा पत्ता तयार हो गया अब हम इसके बाद 5 चैन लगा देंगे इसके बाद इसे हम जाली के बीच में इस तरीके से लॉ überhaupt कर देंगे यहां पर हमें फूल तयार करना है तो बस इसी तरीके से हम बनाती हुए पूरा एक लैन तयार करेंगे तो मैं आपको पूरा एक लाइन तयार करके दिखाती हूँ हमारा एक लाइन जो है पूरा तयार हो गया यहां मैंने एक फूल के लिए एक पत्ता एक फूल के लिए एक पत्ता इस तरीके से पूरा सेट किया है अब इसी तरीके से हम भीचो भीच भी तयार कर लेंगे हम जाली में उनको अच्छे से लॉक करेंगे और उसके बाद हम बनाना सुरू करेंगे तो इस तरीके से यहां पर हम इस वाले जाली से बनाना सुरू करेंगे और पुरा गो लिकार में हम हम डिजाइन को जाली पकड़ते हुए बनाते चाहेंगे तो यहां से एक-दो ये तीसरा वाले में यहां पर हम पहले अच्छे से उनको लॉक कर देंगे और इसके बाद हम डिजाइन बनाना सुरू करेंगे पत्ता और फूल का डिजाइन बनाने का तरीका एक ही रहगा तो यहाँ पर हम फिर से 6 चैन लगा देंगे और नीचे से एक चैन को छोड़कर दूसरे वाले चैन में हम उनको इस तरीके से लॉक करके फिर से यहाँ पर हम तीन चैन लगा देंगे अभी मैं यहाँ पर फूल के लिए नीचे का भाग तयार कर रही हूँ और इसके बाद हम पत्ता बनाएंगे तो फूल के लिए हम उसी तरीके से एक डबल कुश्या एक चैन तो यह हमारा इस तरीके से डिजाइन तयार हो गया इसे हम नीचे एक बाद और अच्छे से लॉक करके पांच चैन लगा देंगे जैसे कि हमने पहले तयार किया था अभी हमें यहाँ पर हमने तयार कर लिया अब हम यहाँ पर इसके बीचो बीच को डालेंगे और उन को बाहर करते हुए इसे हम लॉक करके फिर से यहाँ पर छे चैन तयार कर लेंगे और अभी हमें पत्ता बनाना है पत्ता और फूल बनाने का तरीका हमारा एक ही रहेगा तो मैं आपको पूरा यह लाइन बना करके दिखाती हूँ पत्ता बना है झाल झाल डिजाइन हमारा इस तरीके से आगे बढ़ते जाएगा यहां हमने फूल के लिए जगा बनाया फिर पत्ता फिर फूल के लिए जगा फिर पत्ता इस तरीके से हम डिजाइन को पूरा यहां तक तयार कर लेंगे तो मैं आपको पूरा बना करके दिखाती हूँ और इसके बाद हम फूल तयार करेंगे करेंगे किनारे का जालर और बीच का डिजाइन हमारा तयार हो गया अब हम फूल तयार करेंगे तो फूल हमें इस तरिके से पफ फिश्च बनाते हुए तयार करना है तो पहले हम उनको जोड़ेंगे यहां हमें पाँच पफ फिश्च तयार करना है तो किनारे से हम बनाना सुरू करेंगे चैन और डवर कुष्या के बीचों बीच हम कुरूț को ले जाएंगे और उनको पहले हम यहाँ पर लॉक करेंगे इसके बाद हम पंदे को इस तरीके से बड़ा करेंगे और फिर हम कुरूस में पंदा लेके अंदर डालते हुए निकाल लेंगे तो इस तरीके से हम चार बार निकाल लेंगे अगर आपको मोटा से करके बनाना है तो आप ज़्यादा से करके निकाल सकते हैं या फिर आप कम भी निकाल सकते हैं तो यहां मैंने चार बार निकाल लिया फिर इसे हम इस तरीके से लॉक कर देंगे और इसके बाद है फिर से यहाँ पर दो डबल कुश्या के बीचो बीच एक पॉफ श्टीच तयार कर लेंगे तो ऐसे ही हमें पांच पॉफ श्टीच तयार करना है तो मैं आपको पूरा लाश्ट तक तयार करके दिखाती हूँ हमारा पांच पॉफ श्टीच तयार हो गया सबसे पहला वाला जो पॉफ श्टीच था इसके ठीक उपर वाले चैन में हम कुरूस को डालेंगे और उनको इस तरीके से लेते वे इसमें हम तीन चैन लगा देंगे तो इस तरीके से मंदर निकालके फिर एक दो और ये तीन चैन लगा देंगे और इसके बाद यहां पर हम एक डबल कुष्या इसके नीचे यहां पर तयार कर लेंगे तो यह हमारा एक डबल कुष्या हो गया इसके बाद हम फिर से इसमें तीन चैन लगाएंगे एक दो और ये तीन फिर हम नीचे डबल कुष्या और चैन के बीचों बीच यहाँ पर हम कुरुस को डालेंगे और उन को बाहर करते हुए इसे हम इस तरीके से लॉप करतेंगे इसके बाद हम दो पॉफ श्टीच के बीच में हम फिर से डिजाइन बनाएंगे तो ऐसे हमें बनाते जाना है तो यहाँ पर हम दो पॉफ श्टीच के बीच में पहले वन डबल कुष्या बनाएंगे फिर हम तीन चैन लगा देंगे फिर हम ये दोनों के बीच में यहाँ पर कुरूस को डालेंगे उनको बाहर करते वे इसे हम लॉक कर देंगे और फिर से इसमें हम एक और डबल कुरूस्या तयार कर लेंगे तो यहाँ पर यह हमारा डबल कुरूस्या तयार हो गया फिर से हम तीन जहन लगा देंगे और फिर नीचे हम यहाँ पर दो डबल कुर्ष्या के बीछो बीच हम कुरूज को डालेंगे और उनको बाहर करते हुए इसे हम लॉक कर्देंगे इसके बाद फिर से हम दो पॉफ श्टीच के बीच में दो डबल कुर्ष्या बनाएंगे उपर हम तीन चैन लेते वे जैसे कि हमने पहले बनाया था तो मैं आपको पूरा लाश्टक बना करके दिखाती हूँ डिजाइन हमारा इस तरीके से तयार हो गया और इसके बाद हम यहां पर जो हमने शुरू में डबल कुष्या और तीन चैन बनाया था ठीक उसके बीचों बीच हम कुरूस को डालेंगे और इसे हम इस तरीके से लॉक कर देंगे और फिर पीछे की तरफ से भी हम एक बार इसे लॉक करके थोड़ी सी दूरी पर हम उनको कट कर लेंगे फिर हम कुरूस की मदद से उनको इस तरीके से फसा देंगे और फिर हम इसे अच्छे से बांध लेंगे बांधने के बाद हम फिर हम कुरूस को इस तरीके से फूल के बीचों भी डालेंगे और उन को हम अंदर तरफ लेते हुए इसे हम एक बड़ा और अच्छे से बांध लेंगे फिर जो हमारा एक्ष्ट्रा उन रहागा इसे हम कट करके निकाल देंगे तो friends हमारा सुन्दर सा फूल तैयार हो गया बस इसी तरीके से हम फूल को तैयार करते चाएंगे तो मैं आपको पूरा बना करके दिखाती हूँ friends हमारा बहुत ही खुबसूरत थालपोस तैयार हो गया आप भी यह डिजाइन एक बार जरू बनाएए और आपको यह डिजाइन कैसा लगा प्लीज मुझे कमेंट में लिखिए आसा करती हूँ कि आपको मेरा डिजाइन जरू पसंदाया होगा तो फिरा मिलते हैं एक नए डिजाइन के साथ थैंक यू